तो स्वामी प्रसाद मौर्य ना सिर्फ बीजेपी के निशाने पर आए हैं, समाजवादी पार्टी ना सिर्फ बीजेपी के निशाने पर आई है, बल्कि अब संतों का भी आक्रोश, संतों की भी नाराजगी झेलने को मिल रही है। राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने भी स्वामी प्रसाद मौर्य को करारा जवाब दिया। आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा कि अखिलेश की बात भी नहीं मानते हैं, उनकी भाषा समाजवादी पार्टी को नाश करने वाली है, उसे हराने वाली है।
सर्वे भवन सुखिनः की जो प्रार्थना करता है और सद्भावना की भावना जो रखता है और जो वसुधैव कुटुम्बकम की बात करता है, यह जितने गुण हैं वो हिंदू हैं और Hindu Dharma है। और यह कभी नहीं, न प्रधानमंत्री जी ने कहा, न आरएसएस ने जी के प्रमुख ने कहा और नहीं हमारे योगी आदित्यनाथ ने ये कहा। ये केवल मनमुखी है और ये स्वामी प्रसाद मौर्य जी की बात है। और अभी जब यह अखिलेश जी ने ब्राह्मणों का सम्मेलन किया तब उनको हिदायत दिया है इनको क्या बोलता है स्वामी प्रसाद मौर्य को कि किसी धर्म का, किसी जाति का, किसी का भी अपमानजनक बात न कहें, और फिर भी ये नहीं मानता है। और नहीं मानने के बाद जब उनकी भी बात नहीं मानता है, इसका मतलब है कि वह विरोधी है समाजवादी का और समाजवादी में घुस करके और यह यह उनको नाश करने वाला, उनको पराजित करने वाला ये भाषा बोलता है, जिससे कि हिंदू नाराज हों, यानी ब्राह्मण नाराज हों और सभी लोग नाराज हो जाएं, इसलिए सबको नाराज करने के लिए बोलता है।
स्वामी प्रसाद मौर्य ऐसे वक्त पर बयान दे रहे हैं जब राम मंदिर को लेकर उनकी पार्टी के अपने ही नेता, अध्यक्ष, सांसद ये कह रहे हैं कि राम मंदिर के कार्यक्रम में अगर निमंत्रण मिलता है तो वो जरूर शामिल होंगे।